प्रिय विद्यार्थियों, कवक के लक्षणों के अंदर आज हम कवक जाल की समग्र संरचना या जिसको कवक उत्तक कहते हैं उसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। Aggregation of mycelium, aggregation of mycelium, कवक जाल की समग्र संरचना या जिसको अपन कहते हैं कवक उत्तक। Some fungal members form compact और loosely arranged mycelium, aggregate structure which form vegetative and reproductive structure. अब क्या होता है कि <coughs> कवक जाल होता है वो कॉम्पैक्ट होकर और लूजली अरेंज होके कुछ विशेष प्रकार के समुच्चय यानी एग्रीगेट हो जाता है, विशेष प्रकार की रचनाओं का निर्माण करता है। उन रचनाओं में कुछ प्रमुख है जिसके बारे में आज के व्याख्यान में अपन चर्चा करेंगे। यानी कवक जाल है, कवक का जो कवक जाल है माइसीलियम है, उस माइसीलियम के जो हाइफी होते हैं वो गुंथ जाते हैं और वो कॉम्पैक्टली गुंथ जाते हैं या लूजली गुंथ जाते हैं। ऐसे गुंथ के कुछ विशेष प्रकार की संरचनाओं का निर्माण करते हैं। ये संरचनाएँ अलग ढंग से अलग लक्षण लिए हुए होती है। उनमें प्रमुख है स्क्लेरोशियम, माइसीलियल स्ट्रैंड और राइजोमॉर्फ। स्क्लेरोशियम, स्क्लेरोशियम में क्या होता है कि it is a, it is formed by pseudoparenchyma, function as a perennation organ. ये जो स्क्लेरोशियम होता है वो क्या होता है कि पेरिनेशन का कार्य करता है, यानी चिरकालता पैदा होती है उसमें, और सूडोपेरेन्काइमा के द्वारा इसका निर्माण होता है। It is a hard ellipsoidal horn like rounded और ट्विस्टेड डोरमेंट स्ट्रक्चर। स्क्लेरोशियम क्या होता है कि कठोर और दीर्घ वर्ताकार सींग के समान गोल या मुड़ा हुआ क्या होता है, प्रसुप्त संरचना होती है इसकी, डोरमेंट अवस्था होती है। डोरमेंट जो ऑर्गन की तरह ये कार्य करता है। Its central part stored food in hyphae. इसका जो केंद्रीय भाग होता है उसके जो कवक तंतु होते हैं उसके अंदर भोजन संग्रहित रहता है। It covered by covering called rind. इसका जो बाहर जो कवरिंग होती है उसको कहते हैं छिलका।
ये छिलका अनेक स्तरों या परतों के द्वारा बना हुआ होता है एवं शुष्क एवं प्रतिकूल परिस्थितियों में स्क्लेरोशियम की रक्षा करता है। स्क्लेरोशियम के भीतर अथवा केंद्रीय भाग में कवक सूत्रों में प्रचुर मात्रा में खाद्य पदार्थ संचित रहता है। कुछ संरचनाओं में स्क्लेरोशियम लंबे समय तक निष्क्रिय यानी डोरमेंट रहने के पश्चात अनुकूल परिस्थितियों में अंकुरित होता है और फ्रूटिंग बॉडी का निर्माण करता है, फलन काय का निर्माण करता है। Sclerotium present in Claviceps purpurea and Rhizoctonia solani. ये राइजोक्टोनिया सोलानी और क्लेविसेप्स परपुरिया इसके अंदर स्क्लेरोशियम पाया जाता है। ये दो फंजाई है। It found in members of the Ascomycotina Ascomycetes and some members of the Eubasidiomycetes. यानी ये ऊपर जो क्लेविसेप्स परपुरिया और राइजोक्टीना सोलानी है, इनमें स्क्लेरोशियम पाया जाता है। इसके अलावा जो एस्कोमाइसिटीज के सदस्य हैं कुछ और कुछ you basidiomycetes के सदस्य हैं, उनके अंदर स्क्लेरोशियम पाया जाता है। स्क्लेरोशियम के अंदर क्या होता है कि स्क्लेरोशियम एक हार्ड संरचना होती है, जैसा बताया था, उसका दो भाग होते हैं। इसके सेंट्रल पार्ट तो कहलाता है मेड्यूला और किनारे का भाग कहलाता है कॉर्टेक्स। कॉर्टेक्स और मेडुला ये सूडन पैरेन्काइमा के द्वारा बने हुए होते हैं। <clears throat> अब कॉर्टेक्स के अंदर क्या होता है, स्क्लेरोशियम का दो भाग है। कॉर्टेक्स कॉर्टेक्स में क्या होता है कि formed by thick wall. Cortex होता है वो मोटी भित्ति के द्वारा बना हुआ होता है। ये मोटी भित्ति जिसके अंदर होती है उन माइसीलियम के द्वारा बना होता है। कॉम्पैक्टली इंटरवोवन माइसीलियम यानी <clears throat> सघनता से जो कवक जाल होता है वो सघनता से बुना हुआ होता है। Hyphal cell cutinized and coloured, जो कवक तंतु होते हैं उनकी जो भित्ति होती है वो क्यूटिन की बनी हुई होती है और रंगीन होती है। इसमें येलो, ब्राउन, ब्लू और ब्लैक कलर होता है इसका, यानी पीला, भूरा, नीला और काला। It is protective part of the sclerotium. ये जो कॉर्टेक्स है ये उसका सुरक्षात्मक आवरण होता है। जो मेडुला है वो लूजली अरेंज्ड होता है इसके अंदर और प्रोजेनकाइमा के द्वारा बना होता है। और जैसा पहले अपन ने बताया था कि रिजर्व फूड होता है वो शुगर और फैट के रूप में ये इसके अंदर संचित रहता है। ये स्क्लेरोशियम की संरचना है। ये जो ये स्क्लेरोशियम की संरचना, ये स्क्लेरोशियम बताया है। अब ये जो डायग्राम है वो शो कर रहा है, ये रिंड है यानी छिलका है बाहर का, ये बाहर वाला छिलका है जो इसकी प्रोटेक्टिंग कवर है, और ये अंदर वाला पार्ट है वो कहलाता है मेडुला। और ये मेडुला के अंदर क्या होता है, रिजर्व फूड मटेरियल संचित रहता है। ये स्क्लेरोशियम की संरचना है। दूसरा होता है इसका, दूसरी जो विशेष प्रकार की संरचना होती है जिसका नाम है माइसीलियल स्ट्रैंड। ये जो माइसीलियल स्ट्रैंड है जिसको कहते हैं कवक जाल रज्जुक। कवक जाल रज्जुक क्या होता है? ये कवक जाल के एकत्रित होने से निर्मित कठोर एवं अवरोधी है। ये कवक सूत्रों की समानांतर संहतियों के द्वारा निर्मित अविभेदित संरचना है। कवक वर्ग जो बेसिडियोमाइसिटीज है, एस्कोमाइसिटीज है, ड्यूटेरोमाइसिटीज है, इसके अंदर ये संरचना पाई जाती है। Parallel mycelial strand form undifferentiated structure, यानी समानांतर जो माइसीलियल स्ट्रैंड है यानी हाइफी है वो समानांतर व्यवस्थित हो जाते हैं और माइसीलियल स्ट्रैंड का निर्माण करते हैं। Present in member of the Basidiomycetes, Ascomycetes and Deuteromycetes. ये जो इनके जो मेंबर्स हैं इनमें ये मिलता है माइसीलियल स्ट्रैंड। सर्पुला लैक्रीमेंस ये फंजाई है having several metre long mycelial strand. ये जो सर्पुला लैक्रीमेंस ये कवक, कवक जाल, कवक, कवक के अंदर कवक जालीय रज्जुक अनेक मीटर लंबा होता है। यह संरचना दोनों दिशाओं में पदार्थों का सेवन करने की यानी कंडक्शन करने की इसमें क्षमता पाई जाती है। अब देर आर थ्री टाइप्स, ये जो माइसीलियल स्ट्रैंड है वो तीन तरह के हो सकते हैं। पहला है लेटेक्स वेसल लाइक स्ट्रक्चर, यानी जो रबड़ छीर नलिकाएं होती है वैसी इसकी संरचना होती है। दूसरे तरह के जो माइसीलियल रज्जुक होते हैं, कुछ रज्जुक पतले और थिन स्क्लेरेन्काइमेटस फाइबर्स के समान स्थूलित हो जाते हैं तथा इनका ल्यूमन समाप्त हो जाता है। इसकी भित्ति को एक स्ट्रेन एक्लोर जिंक आयोडाइड द्वारा अभिरंजित किए जाने पर यह गहरा नीला रंग देता है।
तीसरा है कि इसकी जो कोशिकाएँ होती है माइसीलियल स्ट्रैंड की, तीसरे प्रकार में पेरिफेरल सेल कंटेंट ऑक्सलेट। रज्जुक के कवक तंतुओं में, कवक सूत्रों में अत्यधिक जीव द्रव्य एवं परिधीय कोशिकाओं में ऑक्सलेट बहुलता पाई जाती है, ऑक्सलेट की मात्रा अधिक पाई जाती है। अब तीसरा जो प्रकार है इसका वो है राइजोमॉर्फ। राइ-, राइजोमॉर्फ को अपन कहते हैं तंतु जटा। Some fungal member having dark brown root like structure called rhizomorph, यानी गहरे भूरे रंग की जड़ के समान संरचना बनती है कुछ कवकों के अंदर, उस रचना को कहते हैं अपन तंतु जटा या rhizomorph. They are formed by causal organism fungal member which infect plant root, it contain apical meristem. इसके अंदर <clears throat> शीर्ष बीजोतिक भी पाया जाता है और ऐसे they are formed by causal organism fungal member, यानी ऐसे कवक सदस्यों के द्वारा ये रचना बनाई जाती है जो दूसरे पौधों की जड़ों के अंदर संक्रमण पैदा करते हैं। It is a perennate perennation organ. Example में आर्मेलिया मेलिया, आर्मेलिया मेलिया यानी पेरिनेशन ऑर्गन का मतलब होता है ये जो राइजोफॉर्म होता है वो डोरमेंट कंडीशन में कई सालों तक पड़ा रहता है, जब तक उसको फेवरेबल कंडीशन नहीं मिलती। जैसे ही फेवरेबल कंडीशन मिलती है ये वेजिटेटिव संरचना में कन्वर्ट हो जाता है। आर्मिलिया मेलिया इसका एग्जाम्पल है। अब ये तंतु जटा, ये स्ट्रक्चर है इसकी, ये तंतु जटा, जटा की स्ट्रक्चर है। ये जो दिख रहा है अपने को इस चित्र के अंदर, ये, ये तंतु जटा है। ये आज के व्याख्यान में इतना ही।